Hello everyone, welcome to English Qualifier. This is Dharmendra Naruka and, uh, today we are going to discuss another, uh, session of cultural studies. Uh, that is session number 5. Uh, और ये जो हमारा सेशन है ये आप लोगों के लिए ugcnetjrf और SET और कॉलेज लेक्चरर के एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। इससे पहले हम, अ, 4 सेशंस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो जो भी विद्यार्थी, जो भी स्टूडेंट, अ, नए जुड़ रहे हैं वो, अ, एक बार जो हमारे, अ, लास्ट के 4 सेशंस हैं उनको भी एक बार देख लें, ताकि आपको, अ, थोड़ा सा कंफर्टेबल फील कर पाओ जब भी आप, अ, फिफ्थ नंबर के सेशन को, अ, study करते हैं, इसके बारे में पढ़ते हो। So today we are going to discuss, uh, 3, uh, और 4 more important writers, uh, in this session. And, uh, the first writer that we are going to discuss, that is Herbert Marshall McLuhan. आज के सेशन में सबसे पहले चर्चा करेंगे हम HERBERT MARSHALL MCLUHAN की। So let's get started without any delay और देखते हैं कि इसमें, अ, कौन-कौन सी बातें एग्जाम, अ, के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए करते हैं शुरू। आ जाइए आप लोग, हो जाइए तैयार। देखो जो, अ, मार्शल मैकलुहन है ना, he was a Canadian philosopher. First of all वो कहाँ के रहने वाले? कनाडा के रहने वाले। He was born in 1911 and died in 1980. So ये तो इनका लाइफ, अ, जो पीरियड है वो हो गया। अब देखो, he says that, वो कहते हैं कि all media is an extension of human faculty. जो मीडिया है ना, यह ह्यूमन फैकल्टी यानी मानव का जो इनबॉर्न क्वालिटी है उसी का एक्सटेंशन है, उसी को एक तरीके से स्प्रेड किया गया है। That is known as all, uh, मतलब मीडिया, वही मीडिया है। इसके अलावा है ना, उन्होंने एक फ्रेज कॉइन की है जिसका नाम है the medium is the message. क्या है? The medium is the message, a phrase coined by him. So the question might be designed from here कि the medium is the message was coined by, so the answer will be Marshall McLuhan. Understand? आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो टर्म है ये किसके द्वारा कॉइन की गई। देखिएगा हिज टर्म्स एंड कॉन्सेप्ट, इन्होंने काफी सारे टर्म्स और कॉन्सेप्ट दिए हैं, तो उनका एक एक कर कर हम देखते हैं। देखो कौन कौन सी टर्म है। सबसे पहले बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, एक एक टर्म को देखेंगे हम। देखिएगा पहली टर्म है टिपोग्राफिक मैन, वेरी इंपॉर्टेंट।
टिपोग्राफिक मैन, दूसरी है ऑल एट वंसनेस। ये तीन शब्दों को मिला के, तीन चार शब्दों को मिला के एक जगह की गई है ऑल एट वंस। इसके बाद है tetrad of the media effects, ठीक है, और इसके अलावा the medium is the message, global village, figure and ground, hot and cool media और मीडिया इकोलॉजी। ये थियरी है, ये टर्म है और ये आपके सारे कॉन्सेप्ट हैं। वैसे आप सबको ऐसे याद रख लोगे टर्म और कॉन्सेप्ट के नाम से तो भी आप लोगों के लिए बेनिफिशियल है। मैंने सारा कुछ जो है सीक्वेंस में आप लोगों के लिए कर दिया है। टिपोग्राफिक मैन तो McLuhan से है, all at onceness, tetrad of media effect, the medium is the message, global village, figures and ground, hot and cool media और मीडिया इकोलॉजी, है ना। ये सारे जो कॉन्सेप्ट और टर्म्स हैं which is, which are related to Marshall McLuhan, okay, Canadian philosopher है और CULTURAL STUDIES में एक बड़ा नाम है, CULTURAL STUDIES में एक बड़ा नाम है। एंड मेन इंटरेस्ट, अगर इनके मेन इंटरेस्ट की बात करें तो मीडिया और मास मीडिया की बात करते हैं, उसके अलावा सेंसोरियम और न्यू क्रिटिसिज्म, ये इनके इंटरेस्ट एरिया है जिनमें इनका इंटरेस्ट था, इनके ऊपर इन्होंने वर्क किया। एंड इनके मेन मेन वर्क्स कौन कौन से हैं ये भी जरा देख लीजिएगा। देखो हम जो सेशंस बना रहे हैं वो कम समय में मैक्सिमम चीजों को हम इंक्लूड कर लें, इस तरीके के सेशंस माय डियर ये हैं। तो आप लोग अगर इनको पसंद करते हो तो लाइक शेयर तो करना ही करना है और साथ ही साथ अपने उन सभी साथियों को बताना है जो कि ugcnetjrf या SET या कोई भी कॉलेज लेक्चरर किसी भी स्टेट के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। बिल्कुल अगर CULTURAL STUDIES उस सिलेबस का हिस्सा है तो फिर ये सेशंस बिल्कुल बेनिफिशियल हैं, प्रॉफिटेबल सेशंस हैं। अब इनके वर्क्स की बात हम करते हैं, McLuhan के वर्क्स कौन-कौन से हैं। तो पहला वर्क जो इनका आता है वो है द मैकेनिकल ब्राइड, है ना, फोकलोर ऑफ इंडस्ट्रियल मैन, और दैट वाज पब्लिश्ड इन 1951। सो पहला वर्क तो आपका ये हो गया। अच्छा, वर्क भी हमारे बिल्कुल क्रोनिकल ऑर्डर में है, क्रोनोलॉजी के अकॉर्डिंग है। दूसरा है the Gutenberg galaxy, the making of the typographic man, और इसी जो टर्म है ना, यही टर्म इसी में कॉइन की गई है, टिपोग्राफिक मैन 1962 में। कब आई है ये? 1962 में। तो आई होप ये दो वर्क्स तो आपको समझ में आ गए होंगे। So move on to the next work, that is understanding media, in which in the year 1964, और इसमें इन्होंने हॉट मीडिया और कूल मीडिया के बारे में बात की है। अंडरस्टैंडिंग मीडिया के अंदर इन्होंने हॉट मीडिया और कूल मीडिया की बात की है। उसके बाद ग्लोबल विलेज इसी नाम से टर्म है, इसी नाम से ये इनका वर्क है 1964। और उसके अलावा द मीडियम इज द मैरिज, है ना, द मीडियम इज द मैरिज 1967 और कल्चर इज आवर बिजनेस ये है 1970। तो आपके जो भी यहाँ वर्क आपको दिख रहे हैं वो सारे वर्क आपके देखो एक बार वापस देख लीजिएगा, मेन मेन चीजें इनको आपको ध्यान रखनी है कि HERBERT MCLUHAN Canadian philosopher हैं, वो कहते हैं कि all media is an extension of human faculty, media is the message phrase इनके द्वारा कॉइन की गई। इसके अलावा इनकी ये सारी फ्रेज और कॉन्सेप्ट और थियरीज हैं, typographic man, all at, all at onceness, tetrad of the media effect, the medium is the message, global village, figure and ground, figure and ground और hot and cool media, media ecology, है ना। और एंड, uh, इनका जो मेन इंटरेस्ट है मीडिया, मास मीडिया, सेंसोरियम और न्यू क्रिटिसिज्म, ये इनके वो एरिया है जहाँ पर ये काम करना पसंद करते हैं। इनके मेन वर्क्स में बात करें तो the mechanical bride, folklore of industrial man 1951, the Gutenberg galaxy, the making of the typographic man 1962, इसी में टर्म कॉइन की गई है। Hot media and cool media, understanding media में कॉइन की गई, और ग्लोबल विलेज 1964 में की गई, और the media is the marriage 1967 में, और कल्चर इज आवर बिजनेस ये 1970 में। सो ओवरऑल इनके main concept, main terms, main theory, main interest, main main works और कुछ इनका biographical part I have already taught you. So अब हम नेक्स्ट राइटर पर चलते हैं और आज हम बात करेंगे इसी सेशन में एक और इंपॉर्टेंट राइटर के बारे में। कौन है भाई ये? लगाओ गैस, आ गया है सामने आपके मोबाइल स्क्रीन पर, RAYMOND WILLIAMS, है ना। RAYMOND WILLIAMS 1921 से लेकर 1988 वेल्स सोशलिस्ट राइटर हैं और वो किसकी बात करते हैं? क्लास और कल्चर की बात करते हैं। मेन रूप से ये चर्चा जिस चीज की करते हैं वो क्या है? क्लास और कल्चर की चर्चा ये मेन रूप से करते हैं। इन्होंने कुछ एक टर्म्स इनकी भी हैं, काफी फेमस है, और सबसे बढ़िया टर्म जो इनकी है, सबसे पॉपुलर जो टर्म इनकी है वो है कल्चरल मेटेरियलिज्म। कौन सा है? कल्चरल मेटेरियलिज्म इनकी एक बहुत ही फेमस और नॉन टर्म है। सेकंड है selective tradition, that is also a term coined by RAYMOND WILLIAMS। Structure of feeling और मोबाइल प्राइवेटाइजेशन। सो ये चार टर्म हो गई, कल्चरल मटेरियलिज्म हो गया, सेलेक्टिव ट्रेडिशन हो गया, स्ट्रक्चर ऑफ फीलिंग हो गया, मोबाइल प्राइवेटाइजेशन हो गया, ठीक है। इसके अलावा इनके वर्क देख लो। पहले तो इनकी आपने देखो इन चार टर्म्स में भी जो सबसे इंपॉर्टेंट है ना वो ये है कल्चरल मटेरियलिज्म, इनकी सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है।
मेन वर्क देखो इनके, ड्रामा इन परफॉर्मेंस ये 1954 में आता है, और इनका जो ये सेकंड वर्क है culture and society, that was published in 1958। It was the beginning of cultural studies in Britain, ठीक है। अ, रिचर्ड होगार्ट और का वर्क, और 1957 में और 1958 में इनका ये वर्क CULTURAL STUDIES का बिगिनिंग माना जाता है, है ना। द यूसेज ऑफ लिटरेसी जो 1957 में आया था, द लॉन्ग रेवोल्यूशन 1961 में, the English novel from Dickens to Lawrence 1970 में, द कंट्री एंड द सिटी 1973 में, मार्क्सिज्म एंड लिटरेचर 1977 में, और कल्चर एंड मटेरियलिज्म आया है इनका 1980 के अंदर आया। और इसके अलावा problems in materialism and culture 1980 में, और culture and politics class writing और सोशलिज्म ये आया है, इसका कोई डेट नहीं है एग्जैक्ट, और टुवर्ड्स 2000 ये आया है 1983 में। सो इनके ये जो वर्क मैंने आपको यहाँ बताए हुए हैं ये सारे इनके बड़े पॉपुलर और फेमस वर्क हैं। तो एक बार वापस नजर डालते हैं। RAYMOND WILLIAMS born in 1921 to 1988, अ, वेल्स के रहने वाले हैं, सोशलिस्ट राइटर हैं, क्लास और कल्चर की बात करते हैं। कल्चरल मटेरियलिज्म के रूप में इनको याद रखना है कि इस, इस, ये जो टर्म है इन्हीं के द्वारा यूज ली गई थी, कॉइन की गई थी। सेलेक्टिव ट्रेडिशन दूसरी टर्म है, स्ट्रक्चर ऑफ फीलिंग तीसरी टर्म है, और मोबाइल प्राइवेटाइजेशन, ये इनकी चार टर्म है। तो भाई ये फोर टर्म जो है ये काफी इंपॉर्टेंट टर्म इनकी है। इसके अलावा इनके मेन वर्क्स जिसमें से इसका जरूर ध्यान रखना है ना, ये वर्क ब्रिटेन में CULTURAL STUDIES का बिगिनिंग माना जाता है, डेवलपमेंट इसी से शुरू होता है मेन रूप से जो माना जाता है भाई। इसके बाद देखिएगा द लॉन्ग रेवोल्यूशन 1961, the English novel from Dickens to Lawrence 1970, the country and the city 1973, Marxism and literature 1977 और कल्चर एंड मटेरियलिज्म 1980। और कुछ एक work problems in materialism and, uh, culture 1980, culture and politics, class writing और सोशलिज्म और टुवर्ड्स 200 1983। सो ये इनके मेन मेन वर्क हो गए। जो बातें मैंने आपको, अ, इसमें बताई हैं वो सारी ही बातें आप लोगों की, अ, बहुत ज्यादा बेनिफिशियल तो रहेंगी रहेंगी, इंपॉर्टेंट भी है भाई। किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, जो एग्जाम मैंने ऑलरेडी आपको बताए थे। इसके बाद आता है JOHN FISKE 1939 से लेके 2021, ठीक है, और मीडिया स्कॉलर हैं और कल्चरल थियरिस्ट हैं ये।
इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो किसमें है? पॉपुलर कल्चर और टेलीविजन स्टडीज के लिए इन्होंने बहुत सारा काम किया है। तो ही contributed in popular culture and television studies. तो इन दोनों पर इन्होंने खूब सारा वर्क किया है। तो इसको भी आप अपने माइंड में मतलब बिठा लें, फिक्स्ड कर लें कि पॉपुलर कल्चर और टेलीविजन कल्चर की बात JOHN FISKE करते हैं। इन्हें क्या, इन, इन, इनको जाना जाता है as peripatetic student of popular culture. ठीक है, पॉपुलर कल्चर मतलब को इन्होंने बहुत ज्यादा जोर दिया था, उसके लिए बहुत ज्यादा काम किया था। और इनको कहा जाता है ही was father of television studies, है ना। क्या कंसीडर किया जाता है? He was father of television studies. और क्या कहा जाता है? Peripatetic student of popular culture. Clear? चलो आगे बढ़ते हैं। तीनों पॉइंट आई होप क्लियर हो गए होंगे। इन्होंने पॉपुलर कल्चर और टेलीविजन कल्चर पर खूब काम किया, टेलीविजन स्टडीज पे काम किया। अ, इनको क्या कहा जाता है? Peripatetic student of popular culture कहा जाता है। अ, फादर ऑफ टेलीविजन स्टडीज भी इनको कहा जाता है। He helped in establishing Australian Journal of Cultural Studies, है ना। तो इसमें इन्होंने काफी ज्यादा मदद की थी इसको एस्टेब्लिश करने में। इनके टर्म्स की बात करें तो काफी इंपॉर्टेंट है। पहला है semiotic democracy, he applied semiotic in media text. और इन्होंने सीमियोटिक को कहां अप्लाई किया है? मीडिया टेक्स्ट में अप्लाई किया है। पहला हो गया। दूसरा है power block in power plays और पावर, अ, वर्क 1993 में ये जो टर्म है इन्होंने कॉइन की और इन टेलीविजन कल्चर में इसको अप्लाई किया। एक्स कॉर्पोरेशन, नहीं नहीं ये जो है एक्स नहीं, ये जो है ये इसके लिए है, थर्ड वाले के लिए है ना, ये ध्यान रखना। पावर ब्लॉक तो इसमें हो गया ना, पावर ब्लॉक तो इसमें हो गया है, पावर ब्लॉक हो गया इन पावर प्लेस पावर वर्क्स 1993। और ये हो गया इंटर, ये जो एक्स कॉर्पोरेशन है, when we borrow, uh, some idea, uh, thing from dominant people, ये टेलीविजन कल्चर में इन्होंने कॉइन किया है। इसके अलावा नेक्स्ट जो इनकी टर्म है पॉपुलर कल्चर है। वर्क की बात करें तो इन्होंने 8 एकेडमिक वर्क किए, जिनमें देखो पहला है रीडिंग टेलीविजन 1978 में जॉन हार्टले के साथ, introduction, introduction communication, communication, one minute ये स्पेलिंग एक बार सही कर देते हैं, कम्युनिकेशन स्टडीज 1982 और टेलीविजन कल्चर 1987, मिथ्स ऑफ ओजेड नाम है ये ध्यान रखना, रीडिंग ऑस्ट्रेलियन पॉपुलर कल्चर 1987, और चार वर्क और हैं इनके, reading the popular 1989, understanding popular culture 1989, power plays और पावर ब्लॉक, है ना, इसकी चर्चा मैंने अभी बताई थी आपको, पावर ब्लॉक इसी में करी है इन्होंने, टर्म कॉइन, और media matters reading Australian popular culture 1996। तो JOHN FISKE के, JOHN FISKE के ये एट इंपॉर्टेंट वर्क है, ठीक है, इन सभी को आप ध्यान रखिए। तो तीन राइटर हमने इसमें कंप्लीट कर लिए हैं, है ना, MCLUHAN हो गया आपका, RAYMOND WILLIAMS हो गया और JOHN FISKE हो गया। ऐसे ही जो सेशन है आपको आगे मिलते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you.